रुद्राक्ष महोत्सव 2023 कुबेरेश्वर धाम में महिला मारपीट, कथावाचक pandit_pradeep_mishra रिश्तेदार पर आरोप। महिला ने पुलिस को की शिकायत में बताया था कि नाम पर उससे पैसा वसूला गया है। कथा के नाम पर कुबेरेश्वर धाम बीते दिनों में चर्चाओं में बना हुआ है। यहां पर रुद्राक्ष महोत्सव के दौरान भगदड़ की और घंटों तक जाम लोग फंसे रहे हैं। अब तक कथावाचक pandit_pradeep_mishra का कुबेरेश्वर धाम एक बार फिर विवादों में आ गया है। यहां एक नीमच निवासी महिला ने pandit_pradeep_mishra के भांजे समीर शुक्ला और समिति के अन्य सदस्यों पर मारपीट के गंभीर आरोप लगाते हुए मंडी थाने में शिकायत दर्ज कराई है। और जानकारी के अनुसार नीमच जिले के मानसा के ग्राम घटपीपलिया की रहने वाली 35 वर्षीय इंदा मालवीय ने आरोप लगाते हुए बताया है कि सोमवार को वो कुबेरेश्वर धाम पहुंची थी। यहां पर कथा के नाम पर समिति के सदस्य और कथावाचक pandit_pradeep_mishra के भांजे समीर शुक्ला और समिति के अन्य सदस्यों ने एक कमरे में ले जाकर मारपीट की और कथा के नाम पर उससे पैसे की मांग की। घर वाले से उनके खाते में दबाव में आकर पैसे डलवाए। इस पूरे मामले की मंडी थाना प्रभारी हरिनारायण परमार का कहना है कि एक महिला ने शिकायत दर्ज कराई है। अभी हम इस मामले की जांच कर रहे हैं। जांच के बाद कुछ कह सकते हैं। फिलहाल महिला का मेडिकल सरकारी अस्पताल में कराया गया है। दोनों पक्ष के बयान दर्ज कर आगे की कार्रवाई की जाएगी। इस मामले में जब समीर शुक्ला से बात की तो उनका कहना था कि जब पुलिस समिति के पास आई तो तब से लेकर महिला को पुलिस के हवाले करते हुए तक एक भी वीडियो मेरे पास है। मेरा नाम वो जानती ही नहीं, आरोप कैसे लगा रही है। इस मामले में मैं पक्ष क्यों दूं। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।